Honda CB125R अपनी बाइक के अपडेटेड एंजन के साथ इंडियन मार्केट में बहुत ज़्याद लाँच होने वाली है Honda Company ने इस मोटल के अंदर कई छोटे बड़े अपडेटेड करके आप लोगों के लिए ये बाइक पेस की है जिससे इसकी मेक्स पावर में एक दिसमलब 6BHP का डिफरेंट्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा यानि कि इस बाइक के इंजन पहले से ज़्यादा पावरफुल होने वाला है इतना ही नहीं Honda Company ने इस बाइक के हाड़वेर में भी कापी सारे चेंजिस किये हैं और इस बाइक के अंदर आप लोगों को सिंगल एक्जोष्ट सिलेंडर देखने को मिल जाएगा और इसमें आप लोगों को 10 लीटर का फ्यूल टेंग देखने को मिलता है और अगर बात कर इस bike के mileage की तो powerful engine के साथ साथ इस bike में आप लोगों को 45 km per liter का average आराम से देखने को मिल जाएगा अगर बात कर इस bike की performance के बारे में तो इसके अंदर आप लोगों को 120 km per hour की speed आपको देखने को मिल जाएगी जो की 100 km per hour की speed को catch करने के लिए 14-15 second का समय लेती है और CB125R1 sport bike है तो इसके अंदर आप लोगों को riding mode भी देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस bike के engine के बारे में इस bike के अंदर आप लोगों को 125cc का liquid cool 4 stroke engine देखने को मिल जाएगा क्योंकि लगवग 10,000 rpm पर 14.7 bhp की max power को generate करता है वही अगर इस bike के torque power को देखा जाएगा तो इस bike का engine लगवग 8,000 rpm पर 11.7 mm का torque generate करता है अब बात करते हैं इस bike के meter के बारे में इस bike के अंदर आप लोगों को fully digital meter console देखने को मिल जाएगा जिसकी screen पर ही आप लोगों को gear position, rpm, indicator, speed meter, fuel level जैसी सारी information आप लोगों को screen पर ही देखने को मिल जाएगी और अगर बात करें इस bike के lights के बारे में तो इस bike के अंदर आप लोगों को headlight, tail light, indicator और DRL सब कुछ आप लोगों को इस bike में LED में ही देखने को मिलेंगे भई अगर बात करें इस bike के connectivity की तो ये एक sport bike है और 2030 के हर model में आप लोगों को सारी connectivity देखने को मिल जाती जैसे की Bluetooth, आपके mobile को charge करने के लिए charging port, GPS, calling support, riding mode इस तरह की सारी connectivity आप लोगों को इस bike में तो देखने को मिली जाएगी बात करें safety and security की तो इस bike के अंदर आप लोगों को dual pistol, dual channel, ABS braking system देखने को मिलता है जो कि front और rear दोनों side आप लोगों को ABS braking system देखने को ही मिलेगा अगर बात करें इस bike की price की तो इस bike के अंदर आप लोगों को सारे advanced features देखने को मिलते हैं तो चलिए guys इस वीडियो में बस इतना ही तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेर्चल को सब्सक्राइब कर लीजिए